बोलो सदगुरु भगवान की जय। परम पूज्य गुरुदेव श्री हरि माता पिता और भक्त, धर्म और सत्य, सभी को प्रणाम, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। तो गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखंड मंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। हे गुरु, हे परमात्मा, आपके ध्येय से मेरा ध्येय है। आपकी आज्ञा धर्म की आज्ञा है। आपकी आज्ञा अविनाशी की आज्ञा है। आपकी आज्ञा भक्त वत्सल की आज्ञा है। ये सब समझ करके हमारा कर्तव्य है कि धर्म परायण होकर के धर्म की आज्ञा का पालन करते रहे। चलते हैं अपने दिशा, धर्म और सत्य अविनाशी की चर्चा। समाज में सभी का आदर भाव से सह सम्मान करो। कोई भी हो और हम उन्हीं के हृदय में रह, रहता हूँ जिनके चित्त में समता रहती है। भगवान की कथा सत्संग हज़ारों कानों से सुनना चाहिए। श्री हरि अपने स्वरूप में ही रमण करते हैं। सभी भक्तों से यही कहना है, हम स्वयं से यही कहना है कि भगवान उस जगह हैं, उस हृदय में हैं, जहाँ भागवत परायण भक्त भगवान का हरि कीर्तन करते रहते हैं। भागवत सार, सत्संग, समागम, साधु संग और शास्त्र ज्ञान करते रहते हैं, क्योंकि श्री हरि के जन्म और कर्म दिव्य हैं। चलते हैं थोड़े। मन को संन्यासी बना दो। मन संन्यासी हो जाएगा तो हमारा ध्येय संन्यासी हो जाएगा, हमारा कर्म संन्यासी हो जाएगा, सब कुछ संन्यासी ही बना दो।
रिश्ते नाते एक जन्म के ही होते हैं। सात जन्मों तक नाता रहे हमारे पति पत्नी का। अरे भैया, दो मिनट पहले हम का शब्द जो कर्म किया तो वो तो भूल जाते हैं। इस जन्म में मरणोपरांत के दौरान हमें अपने परायों को तो याद नहीं रहता है। सात जन्मों का नाता कौन परायण करके आया है, वो तो एक कहावत लिख दी किसी ने तो हम सुनते रहते हैं। अभी का देखो, वर्तमान का देखो, वर्तमान का परिस्थिति देखो, क्या हम सही दोनों दाम्पत्य पति पत्नी सही ज़िंदगी मित्र भाव से जी रहे हैं? अन्यथा दुराचारता तो नहीं कर रहे, क्रूरता तो कहीं नहीं कर रहे हैं। प्रेम पूर्वक एक दूसरे के भाव को समझ रहे, एक दूसरे के भाव को प्रेम पूर्वक स्नेह पूर्वक क्या हम एक दूसरे का सम्मान कर रहे हैं, करते हैं या नहीं करते ऐसा विचार अपनी दशा देखते रहना चाहिए, आकलन करते रहना चाहिए। शरीर विनाशी है, इसका एक न एक दिन विनाश होना है, निश्चित है। आत्मा अविनाशी है, आत्मा का कभी विनाश नहीं होता है। आत्मा अजर अमर है, आत्मा परमात्मा का अंश है। बात यहाँ आती है कि हमको मोक्ष लेना है, हमको मोक्ष लेना है, हमको मोक्ष करना है। अरे भैया, मोक्ष किसका करोगे? शरीर का कोई मोक्ष है नहीं, शरीर की तीन ही गति है, उसकी गति भी कोई नहीं है। मन मोक्ष करना है, जब मन मोक्ष हो जाएगा तो आप ज़िंदा भी मोक्ष हो गए। पर तीनों गुणों से परे होना चाहिए। अरे तीनों गुणों से परे ना हो जाओ, चलो ठीक है, तो रजोगुण और तमोगुण से तो परे हो जाओ। चलो रजोगुण से भी ना नहीं रह पा रहे तो तमोगुण से तो परे हो जाओ। तमोगुण तो धारण ना करो। मोह भावना, प्रीति, हम उसके बिना नहीं रह सकते, अपने बालकों के बिना नहीं रह सकते, अपनी पत्नी के बिना नहीं रह सकते। अरे थोड़ा तो त्याग करना पड़ेगा। भगवान ने कैसे त्याग किया मानव रूप में, हमारे महापुरुषों ने कैसे त्याग किया, कैसे हज़ारों वर्ष तपस्या करते थे। कुछ ना कुछ त्याग करना पड़ेगा। कर्म जो भी करो वो निष्काम हो, साकाम ना हो। कोशिश करो, निष्काम होता है तो अच्छी बात है, नहीं तो साकाम करो। साकाम में आपका जो कर्म करोगे उसका फल मिलेगा, उसको भोगोगे, भोगना पड़ेगा। भगवान भोगने के लिए देंगे, ऐश्वर्य देंगे, लेकिन धर्मपूर्वक भोगना है। साकाम भाव से भी कर्म कर रहे हो मृतलोक में, गृहस्थ आश्रम के दौरान, पर उसको धर्मपूर्वक भोगो, धर्मपूर्वक ऐश्वर्य करो, अधर्मपूर्वक ऐश्वर्य मत करो। मर्यादा के अंदर ही रह करके ही अपना ऐश्वर्य भोगो, किसी को दिखावा मत करो। समाज में आकर के, क्योंकि समाज सबसे ऊँची होती है, समाज प्रधानमंत्री भी अगर आता है, किसी आईएएस, पीसीएस जो भी हो, कोई भी पदाधिकारी हो, किसी भी विभाग में हो, जब समाज में व्यक्ति उतरता है तो अपने जो भी पद प्रतिष्ठा है वो सब वहीं छोड़ जाता है, अपने विभाग में छोड़ के आता है और समाज को प्रणाम करता है। समाज में अगर बुजुर्ग है तो बुजुर्ग का सम्मान करना पड़ेगा, उसको सीट पहले देनी पड़ेगी। अगर आप नीचे बैठने लायक हो तो नीचे बैठिए। जब प्रधानमंत्री अपने पद पे बैठा होगा तो वो एक राजा है देश का। हाँ, समाज में उतर के आ रहा है तो एक एक समान हो जाता है। वो अपनी जगह है, पद अपनी जगह है, प्रतिष्ठा अपनी जगह है, विभाग अपनी जगह है, पर समाज से बढ़कर के समाज एक दृष्टिकोण है। भगवान भी समाज को प्रणाम करते हैं, तो हमारी तुम्हारी क्या औकात है जो अपना पद समाज में ले जाकर के अपना पद दिखाएं कि हम इस पद पर हैं। अन्यथा नहीं, हम समाज में वो समाज का उस परिस्थिति बताएगी आप कहां बैठने लायक हो, किस जगह बैठना चाहिए, क्या कर्तव्य करना चाहिए, आपका उस समय धर्म बन जाएगा, वो धर्म करना चाहिए। कर्तव्य, कर्म और ज्ञान का ध्येय लेकर के धर्मपूर्वक उस समय समाज में विचरण करना चाहिए और समाज को प्रणाम करना चाहिए। कारण धर्म, कर्म धर्म के लिए धर्म व्यक्तिगत होता है। धर्म जो है और पद और अपना स्वयं का रहन सहन, ये हर चीज का श्रेय अलग अलग जाता है। जब समाज में हो, जब अपने पद में हो, जब अपने पर्सनल जिंदगी जी रहे हो, सबका श्रेय अलग अलग है, दायित्व भी अलग अलग है, स्वभाव भी अलग अलग है। उस समय भाव अलग अलग बन जाते हैं। व्यक्ति धर्म, मन का कारण, कर्तव्य, भाव। उस समय आप कोई कर्तव्य कर रहे हो, परिस्थिति के प्रतिकूल कहां हो, किस जगह हो, वो जो मन है आपका, वहां पर अपनी भाव को परिस्थिति के अनुकूल अपने मन को बदल लो, धर्म में व्याप्त कर लो, कर्म अपने आप अच्छा हो जाएगा। जब कर्म अच्छा होगा तो फल भी अच्छा ही हो जाएगा। इसी के साथ आप सभी को प्रणाम, धन्यवाद।